Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं INSIGHTSIAS की क्विज जो कि हमारे February मंथ की चल रही है। काफ़ी टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है, अब हम लोग एंड में आने वाले हैं। आज हम लोग हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर की जितने भी क्वेश्चन है उसको यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट हम लोग डिफेंस एंड सिक्योरिटी और बाकी जो है मुझे लगता है एक दो लेसन और आएगी, उसके बाद ये लेसन आपकी ये जो पीडीएफ है ये भी कंप्लीट हो जाएगी। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रीवियस लेसन और प्रीवियस क्विज को सॉल्व करने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। प्लेलिस्ट में आकर आप लोग डिफरेंट डिफरेंट देख सकते हो। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज के लेसन। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो कि हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर के साथ है। और यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमारी वकाटाका डायनेस्टी के ऊपर है। तो वकाटाका डायनेस्टी से रिलेटेड यहाँ पे जो भी स्टेटमेंट आपको करेक्ट फाइंड आउट करनी है। फर्स्ट है कि वकाटाका डायनेस्टी जो है इनके द्वारा सेंट्रल और साउथ इंडिया में रूल किया गया था, जो कि थर्ड और फिफ्थ सेंचुरी के बीच में किया गया था। सेकंड है कि प्रभावती गुप्त जो थी वो यहाँ पे चीफ क्वीन थी वकाटाका डायनेस्टी की। थर्ड है कि वकाटाका पीपल्स जो है वो ईरान के साथ ट्रेड करते थे, साथ ही मेडिटेरियन सी सी के थ्रू भी यहाँ पे ट्रेड किया जाता था। So which of the following statements are correct? First and second, first and third, second and third, first second third. तो ये पूरी डायनेस्टी के ऊपर है। तो अगर आपने इस तरीके के वकाटाका डायनेस्टी के बारे में पढ़ा है और ये फैक्ट बेस्ड है, अगर आप लोग को पता होगा तभी आप लोग इस तरीके का क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे निकाल पाओगे। सो सारे स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। सो हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे डी हो गया। वकाटाका डायनेस्टी की यहाँ पे चीफ क्वीन कौन थी? तो प्रभावती गुप्त थी। और साथ ही इनका ट्रेड जो है ईरान और मेडिटेरियन सी में भी होता था। सेंट्रल और साउथ इंडिया में इनके द्वारा जो है रूल किया गया था। ओके, और जो यहाँ पे आपकी इन्फॉर्मेशन है इसको भी आप लोग फॉलो कर सकते हो। Coming to the second question, यहाँ पे आपको बताना है कि किसके बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। और यहाँ पे पोती सीरम सीरामुल्लू या फिर अश, अशफाकुल्ला खान या फिर खुदीराम बोस या फिर बाल गंगाधर तिलक। सो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि इनको यहाँ पे सेंटेंस टू डेथ दिया गया था, यानी कि इनको जो है फांसी की सज़ा दी गई थी काकोरी कॉन्स्पिरेंसी 1925 के लिए। सेकंड है कि ये जो है एसोसिएटेड थे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन से। थर्ड है कि ये इनको जो है ये डिसइल्यूज किया गया था गांधी जी के withdrawal of non cooperation movement से। तो इसमें आप लोग जो है किसी भी एक स्टेटमेंट से आप लोग पकड़ सकते हो, ठीक है। पर्टिकुलरली अगर आप लोग को काकोरी केस कॉन्स्पिरेशन के बारे में पता होगा क्योंकि इसमें कौन कौन से लोग थे, तो इससे आप लोग आसानी से इस तरीके के क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हो। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप लोग को तीनों स्टेटमेंट पता होना चाहिए, एक स्टेटमेंट भी पता है ना तो आप लोग इस तरीके का आंसर्स निकाल सकते हो। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आपके ईजी होते हैं। तो यहाँ पर सॉरी यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है अशफाकुल्ला खान सेकेंड, यानी कि B is the correct option. Ashfaqulla Khan है जो कि आपको देखने को मिलेगा कि फर्स्ट टाइम ये ग्रो अप हुए थे महात्मा गांधी के साथ और ये लॉन्च किया गया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, तो इसमें साथ दिया गया था। और साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग देखोगे कि काकोरी जो कॉन्स्पिरेशन थी उसमें इनके द्वारा जो है ना ये कांड काम किया गया था, काम तो नहीं कांड ही किया गया था, जो कि इनके कारण जो है इनको सेंटेंस टू डेथ दिया गया था। ओके, तो ये भी ध्यान रखिएगा। राम प्रसाद बिस्मिल भी इनके साथ थे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट फिगर है, इंपॉर्टेंट लीडर है, उनके साथ ये भी थे, अशफाकुल्ला खान थे, तो इसका भी नाम याद रखना है, इनका भी नाम याद रखना है। Okay, coming to the third question, यहाँ पे आपको बताना है कि किस पर्सनालिटी के बारे में बात हो रही है। अगेन फर्स्ट है बंदा सिंह बहादुर, सेकंड है अमरिंदर सिंह, थर्ड है महाराजा करक सिंह और फोर्थ है रंजीत सिंह। सो फर्स्ट है कि इनको जो है ना टाइटल दिया गया था लायन ऑफ पंजाब का। सेकंड है कि इनको जो है जस्ट एंड सेक्युलर रूल के लिए जाना जाता था। थर्ड है कि ये जो हरमिंदर साहिब है ना, इनको यहाँ पे अमृतसर में, अमृतसर में इनको टर्न किया गया था, वो भी गोल्डन टेम्पल को, और गोल्डन टेम्पल में यानी कि हरिमंदिर साहिब जो है ना उसको यहाँ पे गोल्डन टेम्पल में कन्वर्ट किया गया था और इसको जो है पूरी तरीके से गोल्ड पेंट कर दिया गया था। आप पंजाब में देखोगे अमृतसर में है इस तरीके का गोल्डन टेम्पल जो कि पूरी तरीके से आपके गोल्ड कलर का है, सोने का है। तो आपको बताना कि ये ये सारा काम किसके द्वारा किया गया था। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है डी, इट मीन्स कि रंजीत सिंह। ओके, रंजीत सिंह को यहाँ पे टाइटल दिया गया था लायन ऑफ पंजाब का, तो ये ध्यान रखिएगा। इनको जो है ना शेर पंजाबी कहा जाता है, तो इनका काम ही कुछ ऐसा था जिनको कि इस तरीके से इनका नाम दिया जाता था, तो ध्यान रखिएगा। फिर अगेन एक पर्सनैलिटी के बारे में आपको बताना है, सावित्री बाई फुले, कदम्बिनी गांगुली, सरोजनी नायडू और उषा मेहता। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि ये हमारी फर्स्ट फीमेल टीचर है इंडिया की, तो इसी से आप लोग को पकड़ में आ जाना चाहिए, ज़रूरत ही नहीं है कि आगे की स्टेटमेंट आप लोग रीड आउट करो <clears throat> रीड आउट करो। ओके, सेकेंड है कि आप देखोगे कि ये अपने हस्बैंड के साथ जो है ना रिकॉग्नाइज़ किया गया था कि एजुकेशन जो है एक सेंट्रल प्रैंक है, जिससे कि विमेन और जो डिप्रेस्ड क्लासेस है उनकी जो जो भी प्रॉब्लम है उनको हटाया जा सकता है और उनको एम्पावर किया जा सकता है। थर्ड है कि ये एसोसिएटेड किससे थी, तो सत्य शोधक समाज के साथ ये एसोसिएटेड थी। तो अब तो बता दीजिए, अब तो आपके लिए आंसर ईजी हो गया है। ये है यहाँ पे Savitri Bai Phule. So correct option is A. Okay, first teacher कहा जाता है हमारे इंडिया के, तो ये भी ध्यान रखिएगा। बहुत ही अच्छा काम किया गया। इनके जो हस्बैंड थे ज्योतिराव फुले, इनके बारे में भी आप लोगों को पता है, ज्योतिराव फुले इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इन दोनों ने मिलकर जो है एजुकेशन को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया, ना सिर्फ मेल के लिए बट फीमेल के लिए भी बहुत ज़्यादा जो है इन्होंने आगे बढ़ाया। फिफ्थ क्वेश्चन में आते हैं, यहाँ पे दो स्टेटमेंट है, आपको करेक्ट बताना है। फर्स्ट है कि रिसेंटली जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उनके द्वारा डिस्कवर किया गया earlier epigraphic evidence so for the Saptamatrika cult, जो कि यहाँ पे अर्लीस्ट संस्कृत इंस्क्रिप्शन है जो कि डिस्कवर किया गया है साउथ इंडिया में। सेकेंड है कि यहाँ पे डिफरेंस है सप्तम सप्तमातृका वर्शिप्स, वो भी अर्ली चालुक्य और यहाँ पे ईस्टर्न चालुक्य कॉपर प्लेट में। तो आपको इसके बारे में करेक्ट बताना है कि करेक्ट कौन सी है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें first only, second only, both या फिर नीदर, तो दोनों स्टेटमेंट्स में जो है किसी भी तरीके का गलत नहीं है, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमारी सी हो गई। ठीक है, आ, ये अभी अभी आपको रिसेंटली देखने को मिलेगा ARKERENT AFFAIRS है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जो है इस तरीके का आपका एविडेंस ढूंढा गया है, वो भी सप्तमातृका कल्ट के बारे में। और ये बताया गया है कि ये इसके इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो आपका संस्कृत इंस्क्रिप्शंस में भी देखने को मिलेगा जो कि साउथ इंडिया में प्रेजेंट है। और ये आपका जो पूजा किया जाता था सप्तमातृका वर्शिप जो किया जाता था वो यहाँ पे अर्ली चालुक्य रीजन में किया जाता था। ओके, Coming to the six question, ये है यहाँ पे आपको करेक्ट बताना है आदि चनालूर के बारे में। तो फर्स्ट है कि आदि चनालूर जो है एक आर्कियोलॉजिकल साइट है तेलंगाना में, और यहाँ पे आप देखोगे कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल यहाँ पे पाया गया है। सेकंड है कि ये लोकेटेड है आपका तामीरा बरानी वाटरवे वाटरवेज के क्लोज है। तो आपको करेक्ट बताना है first only, second only, both या फिर नीदर। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करिए, आपको पता होना चाहिए कि ये, ये जो आदि चला आदि चनालूर कहाँ पे है, तो अगर आप लोग को पता होगा तो ये स्टेटमेंट आप लोग फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट कर पाओगे और इनकरेक्ट कर पाओगे। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, सेकंड यहाँ पे करेक्ट है, सो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बी हो गई। आइए डिटेल में देख लेते हैं। बात किया जा रहा है यहाँ पे, और ये तमिलनाडु में है, तेलंगाना में नहीं है। ओके, तो ये आदिचनालूर जो है यहाँ पे आपका तमिलनाडु में है, और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा नंबर ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट आपको आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स देखने को मिलेगा, तो ये ध्यान रखिएगा। Coming to the next question जो कि यहाँ पे हिस्ट्री से है, तो आपको करेक्ट बताना है, इसके बारे में तो आपको पता होना चाहिए। 1946 की जो रॉयल इंडियन नेवी रिवॉल्ट है उसके बारे में पूछा जा रहा है। फर्स्ट है कि इमीडिएट ट्रिगर यहाँ पे देखने को मिला था और बहुत ज़्यादा जो डिमांड था वो बेटर फूड के लिए था और वर्किंग कंडीशंस के लिए था, जो कि इंडियन सेलर्स थे वो भी कहाँ, तो रॉयल इंडियन नेवी में। सेकंड है कि ये जो रिवॉल्ट था ये सिर्फ आपका बॉम्बे रीजन में ही कन्फाइंड था। थर्ड है कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस और जो मुस्लिम लीग है वो यहाँ पे कंडेम किए गए थे, इनके स्ट्राइकर्स जो थे उनका यहाँ पे कंडेम किया गया था। तो ये जो स्ट्राइकर्स हुआ था उसको कंडेम कर रहे थे इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग। तो आपको बताना है कि तीनों स्टेटमेंट्स में से करेक्ट कौन सी है। ऑप्शन देखिए समझ में आ जाएगा कि एक एक स्टेटमेंट आपका या दो स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है, बट फिर भी फिर भी आपको फाइंड आउट करनी है। First and second, first only, first and third, second and third. तो यहाँ पे अगर हम लोग करेक्ट की बात करें या फिर इनकरेक्ट की बात करें तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे इनकरेक्ट है, बाकी यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड करेक्ट है। सो हमारी करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे सी हो गई। Okay, royal Indian navy revolt जिसको कि रॉयल इंडियन नेवी म्यूटनी या फिर बॉम्बे म्यूटनी भी कहा जाता था, टोटल स्ट्राइक और सब्सिक्वेंट रिवॉल्ट जो है वो इंडियन सेलर के द्वारा किया गया था और इसको स्टैब्लिश किया गया था बॉम्बे हार्बर में, जो कि 18 फरवरी 1946 में हुआ था। इमीडिएट ट्रिगर क्या था, इमीडिएट डिमांड था कि बेटर फूड हो, वर्किंग कंडीशन अच्छा से हो, और डिमांड हो, डिमांड था यहाँ पे इंडिपेंडेंस, वो भी किससे, तो ब्रिटिश रूल से। इनिशियल फ्लैश पॉइंट अगर हम लोग बॉम्बे में देखें तो ये रिवॉल्ट जो है स्प्रेड तो हुआ, लेकिन सपोर्ट जो है ब्रिटिश इंडिया से मिला, वो भी कहाँ से, कराची टू कोलकाता तक। तो ये सिर्फ बॉम्बे तक ही कन्फाइंड नहीं था, ये और भी जगह आपको देखने को मिला। ठीक है, coming to the eight question, यहाँ पे आपको बताना है मुगल प्रिंस जो दारा शिकोह थे उनके बारे में बताना है करेक्ट कौन सा है। फर्स्ट है कि ये शाहजहाँ के बेटे थे और इनको मार दिया गया था जब ये वॉर ऑफ सक्सेशन में, जो कि औरंगजेब के अगेंस्ट में लड़ रहे थे, युद्ध कर रहे थे, तब उसमें इनको जो है हारने के बाद मार दिया गया था। सेकंड है कि यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है एज ए लिबरल मुस्लिम, इनको लिबरल मुस्लिम कहा जाता है। और थर्ड है कि ये ट्रांसलेट किया गया था इनके द्वारा पर्शियन में, वो भी भगवत गीता को साथ ही साथ उपनिषद को। तो आपको करेक्ट बताना है कि करेक्ट कौन सा है यहाँ पे, first and second, second and third, first and third, first second third. तो यहाँ पे दारा शिकोह के बारे में आप लोग को अगर बेसिक पता है तो ही आप लोग को पता हो, यहाँ पे आप लोग फाइंड आउट कर सकते हो कि ये शाहजहाँ के बेटे थे और वॉर ऑफ सक्सेशन जो कि औरंगजेब के अगेंस्ट में यहाँ पे लड़ा जा रहा था उसमें हारने के बाद इनको मार दिया गया था, बिल्कुल सही है। इनको लिबरल मुस्लिम कहा जाता था, ये भी सही है। और इन्होंने यहाँ पे भगवत गीता और उपनिषद को जो है पर्शियन में ट्रांसलेट किया गया था, इनके द्वारा ट्रांसलेट किया गया था। तो ये तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, so D is the correct option. Okay, so यहाँ पे और भी बातें हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। नाइन्थ में यहाँ पे फिर पर्सनालिटी के बारे में पूछा जा रहा है। फर्स्ट है इंदिरा गांधी, सेकंड है चरण सिंह, थर्ड यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू, फोर्थ यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि जो प्रेसिडेंट है यहाँ पे servant of the people society के। सेकंड है कि पार्टिसिपेट किया गया था इनके द्वारा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और साल्ट सत्याग्रह में। थर्ड है कि व्हाइट रिवोल्यूशन को प्रमोट करते थे। और फोर्थ है कि ताशकंद डिक्लेरेशन जो पाकिस्तान के साथ था उसके द्वारा, अ, उसमें साइन किया गया था। तो अब तो बता दीजिए इतने सारे जो है आपके फैमिली और स्टेटमेंट दे दिया गया। हालांकि, अ, मुझे नहीं लगता कि UPSC में इस तरीके के क्वेश्चंस पूछा जाएगा, लेकिन अगर क्वेश्चंस पूछा जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो आप लोग एक किसी एक या दो को मिलाकर भी आप लोग आंसर दे सकते हो। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है डी, इट मीन्स कि लाल बहादुर शास्त्री जी। ओके, लाल बहादुर शास्त्री है जिन्होंने, अ, जिनको यहाँ पे servant of the people society इन्होंने अपने लाइफ मेंबर, मीन्स ये जो है लाइफ मेंबर थे इसके, और ये लाला लाजपत राय के द्वारा इसको फाउंड आउट किया गया था, फाउंडेड किया गया था। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और सॉल्ट सत्याग्रह में भी इनके द्वारा पार्टिसिपेशन किया गया था। वाइट रिवोल्यूशन को बहुत ज़्यादा ये, अ, प्रमोट करते थे, और वाइट रिवोल्यूशन किस लिए था, तो मिल्क प्रोडक्शन को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए था। इनके द्वारा ग्रीन रिवोल्यूशन को भी प्रमोट किया गया था जो कि फूड प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए था इंडिया में। और 1964 में इनके द्वारा एक एग्रीमेंट साइन किया गया था श्रीलंकन प्राइम मिनिस्टर के दो-, साथ, और ये क्या कंसर्न था, तो इंडियन तमिल्स जो सेलोन में रहते थे उनके स्टेटस को लेकर। साथ ही ये एग्रीमेंट को जो है ना श्री माओ शास्त्री पैक्ट भी कहा जाता था। फिर उसके बाद पाकिस्तान के साथ जो है इन्होंने ताशकंद डिक्लेरेशन भी साइन किया और मोहम्मद अयूब खान के साथ, जिसमें कि जो वॉर था 1965 का उसको एंड करने के बाद जो है इस तरीके का एग्रीमेंट साइन हुआ। तो ये दोनों एग्रीमेंट याद रखिएगा, ये लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा साइन किया गया था। ओके, सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। टोटल 9 क्वेश्चन है, अ, तो आपको 9 क्वेश्चन में से कितने, अ, क्वेश्चन यहाँ पे करेक्ट हुए ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये लेसन अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिए, हेल्पफुल लगती है तो लाइक कीजिए, नहीं लगती है तो लाइक करने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही हम लोग नेक्स्ट देखने वाले हैं डिफेंस एंड सिक्योरिटी के क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करेंगे कल। और साथ ही साथ अगर आप लोग को फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। एंड मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। Thank you.